नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे आप किसी भी लेटर के नीचे अपना नाम, अपना डिटेल्स और उसके साथ ही अपना सिग्नेचर को कैसे आप ऐड करोगे और उसके साथ ही इनको कैसे आप सेव करके रखोगे Microsoft Word में, इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक लेटर के फॉर्मेट को यहाँ पे डिज़ाइन किया है और इसके नीचे मैं यहाँ पे thanks and regards लिखूंगा और इसके नीचे मैं अपना नाम और अपना सारा डिटेल्स को ऐड करूंगा और उसके बीच में मैं यहाँ पे अपना जो सिग्नेचर है उसको अपलोड करके आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा thanks and regards. फिर आपको यहाँ पे एंटर प्रेस करके अपने सिग्नेचर के जगह को छोड़ देना है। फिर आपको यहाँ पे एक लाइन शेप को इंसर्ट कर लेना है। इसके लिए आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है शेप्स में और यहाँ से आपको लाइन शेप को चूज कर लेना है और इस लाइन शेप को आपको यहाँ पे नीचे यहाँ पे ड्रॉ कर लेना है। अब मैं इस शेप का कलर को थोड़ा सा चेंज कर लूँगा। इसके लिए आपको जाना होगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है शेप आउटलाइन में। शेप आउटलाइन में क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ब्लैक कलर को चूज़ कर लेना है। क्लिक करने के साथ ही ये देखिए, ये शेप का कलर जो है वो यहाँ पे ब्लैक हो चुका है। अब मैं नीचे कर्सर को सेट करके यहाँ पे मैं अपना नाम लिखूंगा। नाम लिखने के बाद मैं यहाँ पे शेप को थोड़ा सा सिलेक्ट करके लाइन शेप को थोड़ा सा ऊपर की तरफ लेके चला जाऊंगा और नीचे मैं यहाँ पे कर्सर को सेट करके अपने बाकी डिटेल्स को ऐड कर लूँगा, जैसे कि आपका डिजिग्नेशन, आपका कंपनी नेम, इन सारे डिटेल्स को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे इनके बीच में यहाँ पे अपने सिग्नेचर को ऐड करूँगा। इसके लिए आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है पिक्चर्स में। पिक्चर में क्लिक करने के साथ ही एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको अपना सिग्नेचर को चूज कर लेना है। यह है मेरा सिग्नेचर, इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा और एक बार इंसर्ट में आके आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए अपना जो सिग्नेचर है वो यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। अब इसको मैं छोटा कर लूँगा। इमेज के एकदम नीचे मैं चलाऊंगा और यहाँ से इस डॉट में क्लिक करके थोड़ा सा इसको छोटा कर लूँगा। इसको अपने हिसाब से आपको छोटा कर लेना है और अपने पेज के अनुसार इसको सेट कर लेना है। अब मैं चला जाऊंगा फॉर्मेट टैब में और यहाँ से आपको क्लिक करना है रैप टेक्स्ट में। रैप टेक्स्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बिहाइंड टेक्स्ट जो ऑप्शन है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सेट करने के बाद अब अपने सिग्नेचर को अपने पेज के अनुसार आपको यहाँ पे सेट कर लेना है। अब यहाँ पे आपको अपना जो सिग्नेचर है इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कर लेना है, मतलब कि इसका जो बैकग्राउंड का कलर है इसको थोड़ा सा आपको एडजस्ट कर लेना है। इसके लिए आपको फिर से जाना होगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है करेक्शंस में। करेक्शन में क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए बहुत सारे सिग्नेचर का बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट ऑप्शन आपको मिलेगा।
आप यहाँ से किसी भी सेट कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे इसको सेट कर दूंगा। क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो सिग्नेचर जो है वो यहाँ पे ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसको मैं थोड़ा सा और ब्राइट करूंगा। इसके लिए आपको जाना होगा आर्टिस्टिक इफेक्ट्स में। यहाँ पे भी आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिलेंगे। यहाँ से मैं ये इफेक्ट को अप्लाई कर दूंगा। अप्लाई करने के साथ ही यहाँ पे देखिए मेरा सिग्नेचर जो है वो यहाँ पे और भी ब्राइट हो चुका है। अब मैं दोस्तों यहाँ पे थैंक्स एंड रिगार्ड से एकदम लास्ट तक पूरा टेक्स्ट को सिलेक्ट करके ऑटो टेक्स्ट के अंदर सेव करके रखूँगा, ताकि आपको जब भी ज़रूरत हो आप ऑटो टेक्स्ट है उसको इंसर्ट कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको इनको सिलेक्ट कर लेना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है क्विक पार्ट्स में। यहाँ से देखिए क्विक पार्ट्स ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है ऑटो टेक्स्ट में और यहाँ से आपको save selection to auto text gallery में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे आपको नाम देना होगा। यहाँ पे मैं नाम दूंगा माई साइन। जस्ट यहाँ पे मैं लिख दूंगा माई साइन। लिखने के बाद और कुछ सेटिंग आपको यहाँ पे चेंज करने का ज़रूरत नहीं है, जस्ट सिंपली आपको ओके में आके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही ये जो टेक्स्ट है ये देखिए ऑटो टेक्स्ट में ऐड हो चुका है। क्विक पार्ट में आपको जाना है और यहाँ से देखिए ऑटो टेक्स्ट में जब हम जाएंगे यहाँ पे देखिए वो जो सिग्नेचर और जो टेक्स्ट था वो यहाँ पे सेव हो चुका है। अब आप जब मर्जी उसको आप अपने पेज में ऐड कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे इस पेज को सेव कर लूँगा। सेव करने के लिए आपको जाना होगा फाइल टैब में और यहाँ से आपको सेव में जाके क्लिक कर देना है, या फिर आप सेव बटन में क्लिक करके भी सेव कर सकते हो। तो सेव हो गया। अब इस फाइल को मैं यहाँ पे क्लोज कर दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, जब भी आप कोई भी नया डॉक्यूमेंट को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद जब भी आप इंसर्ट टैब से ऑटो टेक्स्ट में जाएंगे तो वहाँ पे देखिए ये जो सिग्नेचर है वो ऑलरेडी यहाँ पे सेव है। जितने बार मर्जी आप यहाँ से अपने पेज में इसको इंसर्ट कर सकते हो। जस्ट एक बार आपको ऑटो टेक्स्ट में जाके ये साइन पे आपको क्लिक करना है। ये देखिए आपके पेज में ऐसे इंसर्ट हो जाएगा। जितने बार मर्जी आप अपने पेज में इसको ऐड कर सकते हो। क्विक पार्ट में जाना है, ऑटो टेक्स्ट, जस्ट सिग्नेचर में जाके क्लिक कर देना है। ये देखिए। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Word में किसी भी लेटर के नीचे अपने सिग्नेचर को ऐड कर सकते हो और उसको सेव करके रख सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.